खेसारी लाल यादो लाइव आए और खेसारी लाल यादो ने इस लाइव में काफी कुछ ऐसा कहा जो कि बहुत अच्छा था और सुनके वाकई बहुत अच्छा लगा और ये सुनके इसलिए भी अच्छा लगा क्योंकि भूचपुरी इंडस्री में कल अगर दो बड़े गा बहुत पढ़ता है अब ऐसे में अगर कल ये एक गाना आया है तो उसे पूरा दिन मिलेगा और परसो जो गाना आएगा उसे पूरा दिन मिलेगा यानि कि खेसारी का जो गाना आ रहा है वो आपने अगर लाइव सुना होगा नहीं सुना है तो आप हमारे इस वीडियो के अंत में सुन लीजेगा पूरा लाइव बहुत ही बहतरी लाइव आये हैं खेसारी लाल यादों बहुत दिन बाद इतना जिंदा दिली के साथ और इतने सपोर्टिव नेचर के साथ हां इसके पीछे पवन के फैंसों या कई लोग हैं भोजपुरी इंडस्ट्री में बहुत कुछ कह रहे हैं लेकिन आप उन सब चीजों पर ध्यान मत दिजिए कल का दिन है जहां पर पवन सिंग का गाना आने वाला है जिसे इंज्वाए करना है अच्छे व्यूस के साथ इसे आगे बढ़ाना है खेसारी लाल यादों ने ये भी कहा है कि कल पवन सिंग लाइव आके मेरे काने के बारे में भी बात करेंगे वो भी बहुत अच्छी बात है क्योंकि इससे उन लोगों के मुँपे तमाचा होगा जो पवन और खेसारी को हमेशा बाटते हैं और इन दोनों की फैंस जो बढ़ चुकी है उन्हें करीब लाने का ये बहुत बड़ा मौका है ये कहने का मौका नहीं है कि खेसारी ने कदम पीछे ले लिया ये खेसारी ने अपना बड़ा दिल कर लिया जी नहीं ये बहुत समझदारी की बात है भूजपुरी इंडस्ट्री में ऐसे बहुत कम चीज़े देखी जाती है जहां आप समझदारी की उम्मीद करें लेकिन अगर ये श आपको भी बहुत अच्छा लेगा भूजपुरी जगत की होट और मस्सालेदार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं लोग हमसे प्यार करेला सबके गोड़ चुके गोड़ लागत दनी यह बबू आंक के खुस कके जई बेहना तैयारा में दोबार फिर भई बेहना तैंकियो सो मच आप लोग इतनी सारे प्यार और मुहबबत से खिसरिया को भर देते हैं कि मैं क्या बोलू एक साथ वो आपरे बाप पांच-पांच गाना ट्रेंडिंग में आप कैसे लेकर जाते हैं यह आप सब की मुहबबत ही तो है जो खिसारी को इतनी बड़ा बनाती है आपका प्यार आपका दुलार आपका शम्मान आप सब इतनी मुहबबत अपने बेटा के साथ करते हैं अपने भाई के साथ करते हैं यह देखकर बड़ा खुशी होती है एक एक नॉर्मल परिवार का बेटा एक दूद बेशने वाला लीटी बेशने वाल आदमी को आप लोगों ने इतना शम्मान और इतना प्यार दे देते हैं कि साइद मैं कभी शोचा भी नहीं था जीवन में कि आप सब मुझे इतना मुखबत देंगे दिल से थेए प्रफिटो लब यूरे क modulation रिलीजू रहा है आरी नहीं बाबु कल गाना रिलिज नहीं हो रहा है क्योंकि मेरा तो 4-5 दिन पहले से डेट था कि रिलीज हम करेंगे बढ़ कोई नहीं होता है सब चीजे और ठीक है क्या ना और कल एक और गाना रिलिज हो रहा है मेरे बड़े भाई का और उसमें अकेले नहीं कम से कम हिंदी के चार तीन लोग और है तो मैं यह नहीं कि मैं डर से पीछे भागा नहीं ऐसा नहीं है मैं थोड़ा सा आगे चला गया इसलिए क्यों कि देखे हम दोनों भाई भजपुरी को परजेंट नहीं क नहीं दूसरे भासा के लिए काम कर रहे हैं तो लड़ने का कोई रिजन ही नहीं बनता है किसे चिसके लिए हाँ भजपुरी में बहुत सारे चायना लहीं इसलिए आदमी यह नहीं छोड़ा तो वो छोड़ दिया तो वहां पे चलता है बट मुझे लगता है कि मेरे बड़ तो मैं उनके लिए छोटा भाई हूँ उनका हमेशा सम्मान करता हूँ और आजीवन करूँगा मैं और कल एक गाना उनका रिलेज हो रहा है और मैं साथ तारी को रिलेज करूँगा तो मेरे गाना क्योंकि मैंने अपने कमपनी से बाद की सारी चीजे हो चुकी थी लेकि जब देटे भाया का आ गया तो मुझे लगा जिने हैं मुझे आगे करना चाहिए कियो एक सम्मान है वो डर नहीं है वो एक सम्मान है उनका अपने लेबल का गाना है हम दोनों एकी छेतर के हैं और हम जब मिलते हैं डूसरे से तो हमेशा उनकों उनसे मुझे एक बड़े भाई का प्यार मिला है। मैं कभी नहीं चाहूंगा कि मैं उनसे लड़ू। और इसमें समस्या ये होती है कि कही न कहीं प्रॉब्लम होती है कि फैंस आपस में लड़ जाते हैं। यूटूबर लोग लड़ जाते हैं। कोई मतलब भी नहीं बनता है और एक भजपूरी का बेटा होने के नाते हम दूसरे इंडिस्टी में काम करने जा रहे हैं तो हम सब को सपोर्ट करना चाहिए उस परिवार को उस चेहरे को कि दुनिया कहे कि हाँ यार यह पौन सिंग है भजपूरी का है यह सारी लाले आदे हो भजपूरी का है तो लोग कहें इसलिए मैंने सोचा कि नहीं मुझे एक दिन आगे कर लेना चाहिए गाना को जबकि मेरा छे सा दिन पहले से डिट रिलेजिंग का डिट मारा दा गया था और हमारी एक खून में है कि हम अपने बुज़रुगों का संबान करें और करना चाह और मुझे पता है कि वो भी मुझे बहुत प्यार करते हैं बहुत चाहते हैं और मैं तो अपने गाने में अकेला ही हूँ भईया के गाने में बहुत सारे लोग हिंदी के बहुत सारे स्टार है उनकी अपनी फैन फॉलिंग है और भईया की अपनी फैन फॉलिंग है तो उस को भी आप लोग support करिए क्योंकि भजपुरी बड़ा हो रहा है वहां पे भजपुरी का एक बेटा बड़ा हो रहा है तो हमें उस पे बिचार करना चाहिए क्योंकि हमें भजपुरी को आए कि कमपनियां 75 कमपनियां है कोई यह नहीं छोड़ा तो छोड़ा वो नहीं छोड़ा और यह चीज़े चलती रहेगी तो मुझे लगता है कि हम लोग अलग लेबल पर काम की हैं तो दोनों भाईयों को थोड़ा उपर रिचा करने में क्या जाता है और मैं छोटा भाई इसलिए मैं सोचा कि मैं आगे चला जाता हूं। और मुझे पता है कि आज मैं उनके गाने का पर्मोशन कर रहा हूं क्योंकि बड़े बाई है कि यह इन्हों ने कुछ करने की कुछिस किये हैं और मुझे लगता है क्योंकि यह मेरा बिश्वास है कि कल वो भी Lira आएंगे औ अगर उनहीं आएंगे तो लेकि मुझे नहीं लगता है यह और मेरे घाने बरे में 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 बोलता हूँ आप लोग उस गानी को प्यार दीजिए जो कल रिलिज हो रहा है और पैर्स송 तो बस मैं चाहता हूं कि दोनों भाईयों को दीजी भर के जितने भजपुरी समाज के लोग हैं आप प्यार दीजिए, भर दीजिए और हमारा ही बड़े भाई नहीं है वो हमारे audience जितनी मुझे प्यार करती हैं सब के बड़े भाई हैं आप लोग उनका शम्मान करिया और कल के गाने जो उनके release हो रहे हैं खोब प्यार दो खोब भर दो पगल दो प्यार से भर दो और परसो मेरा हो रहा है जिस तरह आ रहा है आले गाने को आप लोग उने महबबत से भर दिया, पांच-पांच ट्रेंडिंग में लाया आपने, आज तक ऐसे किसी कलकार के साथ, किसी भासा के कलकार के साथ नहीं हुआ, कि ये एक साथ पांच गाने ट्रेंडिंग में हो, वो किस नम्मर पे है, ये मायने नहीं रखता है, लेकि उसकी पोजीशन पाँच गाने एक कलाकार के एक प्लेटफॉर्म पे और ट्रेंड कर रहा हो तो ये सोभागी की बात है हम सब के लिए गर्ब की बात है ये आपके अंदर कितनी मुहबत खेसारी लाल यादू के प्रती होती है तो कल भीया का रिलिज गाना हो रहा है मैं परसो कर रह रहा है तो मेरे बड़े भाईया को प्यार और मुझे प्यार करते रहेंगे लभी मेरे भाईया लभी ओडियेंस और लभी मेरी जान मेरी जिंदगी जो मुझे प्रत करते हैं और एह बबु आग के खुशिक के जई बेहना तयारा में दुबारा फिर है बेहना और एको फालतू इंटर्टेन्मेंट से मेरा गाना रिलिज हुआ था कि दहरद उठे ये राजा कमर के भीतरिया भीतरिया तो नाय सैनल है और बड़ा अच्छा प्यार आप लोग ने दिय है कि कासे हम भी होती तुम हो जहां वहां फिर कुछ यह लग सा एजहां होता है वो परसो मेरा गाना यानि साथ तारी को रिलिज हो रहा है तो आप भीर सारा प्यार और असरवात से भर दीजिए दोनों भाईयों को भीर प्यार दीजिए और कौन भी या कल पिलिज लाई ब मैं हक से बोल रहा हूँ आप मेरे बड़े भाई हैं तो मैं चाहता हूँ कि दोनों भाईयों ऐसे ही अच्छे अच्छे काम करते रहें और अपने ऑडियेंस अपने भजपुरी समाज को बड़ा करते रहें अपने भजपुरी के बेटा होने के नाते हम दोनों भाईयों का करें और भजपुरी समाज को आगे करें लभी भाईया मेरे और लभी अमारी ओडियंस भगवान सुरुपी जनता दिल से लभ यो all thank you